कि अगर आप लोग का अकाउंट uco bank में है तो जाहिर सी बात है आप लोग भी चाहते होंगे कि आप अपने uco bank को गूगल पे phone pe के साथ लिंक करके ऑनलाइन लेन देन करें। लेकिन 2023 में जब आप लोग अपने बैंक अकाउंट को लिंक करने जा रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा परेशानी आ रहा है, कई सारे एरर्स आप लोग को आ जा रहे हैं और कभी पर तो अकाउंट फाइंड आउट नहीं हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग दो तीन स्टेप में ही अपने प्रॉब्लम को फिक्स करके आप लोग गूगल पे phone pe में अपने बैंक अकाउंट को इजीली लिंक कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो को पूरा देखना। तो है कि स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आप लोग को इससे पहले वाले वीडियो में भी बताया है कि कैसे आप लोग लिंक कर सकोगे, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोग को डिटेल से बताने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अब बदलाव हो चुके हैं, जिसकी वजह से आप लोग का बैंक अकाउंट लिंक नहीं हो पाता है। देखिए, आपके पास डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड सब कुछ है, फिर भी आप लोग अपने बैंक अकाउंट को लिंक नहीं कर पा रहे होंगे। इसका कई सारे रीजन्स हैं जो कि आप लोग को डिटेल से इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो देखिए, सबसे पहला, जैसा कि हर कोई बताता है, हर एक यूट्यूबर आप लोग को बताता है कि जब भी आप लोग गूगल पे phone pe बनाओ तो उसी नंबर से साइन अप करो जो नंबर आप लोगों के uco bank में रजिस्टर्ड है। ठीक है, ये तो हर कोई बताता है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। ये देखिए कॉमन Solution है, ठीक है, गूगल पे phone pe का प्रॉब्लम का। ठीक है, और सेकेंड थिंग क्या है जो कि आप लोगों को यूट्यूब पर कोई नहीं बताता है, ठीक है। सेकेंड थिंग ये है कि जब भी आप लोग अपने बैंक अकाउंट को लिंक करते हो, मान लो जो आप लोग का बैंक अकाउंट है उससे जैसे ही आप लोगों ने फाइंड आउट कर लिया, ठीक है, तो जैसे ही आप लोग लिंक करते हो, लिंक करते समय आप लोग के साथ एक प्रॉब्लम होता है एसएमएस सेंड सेटिंग का। ठीक है, देखिए जब भी बैंक अकाउंट लिंक करते हैं तो गूगल पे phone pe एक एसएमएस सेंड करता है आपके अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए आपके बैंक में, देन वो वेरिफिकेशन हो जाता है, देन ही आप लोग का अकाउंट यहाँ पर लिंक होता है। लेकिन बेसिकली प्रॉब्लम ये होता है कि जो एसएमएस होता है वो कई बार सेंड करते समय फेल हो जाता है और आप लोग का अकाउंट जो है लिंक नहीं हो पाता है। तो फेल्ड क्यों होता है, देखिए एक्चुअली एक्चुअली में देखिए प्रॉब्लम ये होता है कि जब आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक कर रहे होते हैं तो जो एसएमएस जाता है वो आपके दूसरे सिम से चला जाता है। यानी कि आज के समय में तो हर किसी को पता है कि सभी स्मार्टफोन में दो-दो सिम लगे रहते हैं, ठीक है, तो उनमें से एक सिम आपके बैंक अकाउंट में लिंक होता है जबकि दूसरा सिम आप लोगों के बैंक अकाउंट में लिंक नहीं होता है। तो ऐसे में जब आप लोग अकाउंट को लिंक करते हैं तो जो नंबर आप लोग के बैंक अकाउंट में लिंक नहीं रहता है उस मोबाइल नंबर के ज़रिए जो है एसएमएस चला जाता है आप लोगों के बैंक में, जिसकी वजह से अकाउंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाता है और आप लोग का अकाउंट लिंक नहीं हो पाता है। तो इसका Solution क्या है, देखिए इसका बेसिक Solution है, या तो आप लोग इसे आस्क एवरी टाइम में कर दें एसएमएस सेंड करते समय, लेकिन ये डिफ़ॉल्ट होता है इसलिए आप लोग के सामने जल्दी आस्क एवरी टाइम का नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन इससे बेस्ट ये है कि जो नंबर आप लोगों के बैंक अकाउंट में लिंक नहीं है उस सिम को आप लोग अपने स्मार्टफोन से बाहर निकाल दीजिए, देन अकाउंट आप लोग लिंक कीजिए। अकाउंट लिंक करने के बाद दूसरा से दूसरी बार जो सिम है दूसरा नंबर का उसे आप लोग लगा दीजिए, आप लोगों का ये प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और तीसरी चीज़, अगर मान लीजिए कई सारे एरर्स आ रहे हैं, जैसे कि आ, और सारे एरर्स आ रहे हैं, जैसे एरर कोड बी थ्री आ रहा है या फिर एरर कोड जेड एक्स आ रहा है, एक्सन आ रहा है, कई सारे एरर्स आ रहे हैं। तो इसका देखिए एक कॉमन Solution है कि आप लोग जो है बैंक में जाइए, बैंक में जा कर के अपना जो आपका माइनर अकाउंट है माइनर से मेजर अकाउंट में कन्वर्ट कराइए या फिर आप लोग अपना ई के वाई सी कंप्लीट कराइए, ठीक है। अगर आप लोग इतना करते हो काम, और दूसरी चीज़ एक मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ कि अगर आप लोग का कई काफ़ी पहले मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है और नो अकाउंट फाउंड का इशू आ रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और आपको लगता है कि आप लोग का अकाउंट लिंक है बैंक में, तो आप लोग जा कर के दूसरा मोबाइल नंबर अपडेट कराइए। इस अगर आप लोग इतना करते हैं तो कोई भी बैंक अकाउंट होगा uco bank का हंड्रेड परसेंट लिंक हो जाएगा गूगल पे phone pe दोनों से। तो आज के इस वीडियो में यहीं तक, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।